इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Tenovate GN Cream बैक्टीरिया जैसे सूक्ष्मजीवों के कारण होने वाले त्वचा के संक्रमण के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाओं से मिलकर बना है। यह सूक्ष्मजीवों को पैदा करने वाले संक्रमण के विकास को मारता है और रोकता है, जिससे संक्रमण साफ हो जाता है और लक्षणों से राहत मिलती है। यह उन रसायनों की रिहाई को भी रोकता है जो खुजली, लालिमा और सूजन जैसे लक्षण पैदा करते हैं। इसलिए यह दवा इन संक्रमणों के कारण होने वाली सूजन से राहत देती है। आपको Tenovate GN Cream का उपयोग तब तक करना चाहिए जब तक यह निर्धारित किया गया हो, भले ही आपके लक्षण गायब हो जाएं, अन्यथा वे वापस आ सकते हैं। आप जिस प्रकार के संक्रमण का इलाज कर रहे हैं उसके आधार पर यह कई सप्ताह हो सकता है। आपका संक्रमण पूरी तरह से ठीक हो जाने के बाद भी लक्षणों को वापस आने से रोकने के लिए आपको इसे कभी-कभी लगाना पड़ सकता है। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधि में प्रयोग करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। प्रभावित क्षेत्र को साफ करके सुखा लें और क्रीम लगाएं। लगाने के बाद अपने हाथ धोएं जब तक कि हाथ प्रभावित क्षेत्र न हो। Tenovate GN Cream दो दवाओं का एक मिश्रण है, क्लोबेटासोल और नियोमाइसिन, जो बैक्टीरिया से होने वाले त्वचा संक्रमण का इलाज करते हैं। क्लोबेटासोल एक स्टेरॉइड दवा है। यह कुछ रासायनिक संदेशवाहकों यानी कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स के उत्पादन को रोकता है जो त्वचा को लाल, सूजे हुए और खुजलीदार बनाते हैं। नियोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है। यह महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा आवश्यक आवश्यक प्रोटीन के संश्लेषण को रोककर बैक्टीरिया के विकास को रोकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।